Hi everyone, welcome back to Nafees healthcare. क्या आप भी स्कार से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, यानी कि आपको आपके बॉडी में, आपके फेस पे क्या होता है भाई, जले और कटे के निशान होते हैं जो जो कि आपके लाइफ में परमानेंट के लिए बन जाते हैं अगर आप सही से ट्रीटमेंट नहीं कराते हैं। तो चिंता करने की कोई बात नहीं दोस्तों, इन सभी समस्याओं से निजात पाने के लिए मैं एक क्रीम के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। जैसे कि बात करने वाला हूं mederma cream के बारे में। दोस्तों mederma cream जो होती है इसके बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे कि भाई ये स्कार को क्या मिटा सकता है और अगर मिटाएगा तो कितने दिनों तक इसका यूज करना है, कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या सही तरीका होता है, पूरी जानकारी इस वीडियो में दोस्तों आपको मिलने वाली है। और दोस्तों ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना प्यार ज़रूर दिखाएं। दोस्तों mederma cream जो होती है ये फाइव ग्राम में भी आती है और टेन ग्राम में भी आती है। mederma cream जो होती है दोस्तों ये एक scar remover cream होती है, जो कि अगर हम इसके बेनिफिट के बारे में बात करें, इसमें कई ऐसे सॉल्ट होते हैं, कई ऐसे कंपोजिशन होते हैं जो कि स्कार को हटाने में यानी कि निशान को हटाने में मदद करते हैं। दोस्तों चलिए बात करते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। तो जैसे कि आपके फेस पे या बॉडी में कहीं कट लग जाती है, इंजरी हो जाती है, तो वहाँ क्या होता है भाई, निशान पड़ जाते हैं। स्पेशली दोस्तों अगर आपके फेस पे निशान पड़ते हैं तो ये सबसे ख़राब चीज़ होती है। आपकी जो बॉडी, जो आपकी फेस स्ट्रक्चर होते हैं, आपकी जो ब्यूटी होती है वो छीन जाती है आपसे और आपका फेस बहुत ही ख़राब दिखने लगता है। तो स्पेशली उस टाइम आप कई क्रीम यूज करना चाहते हैं और इसका ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप इसका यूज कर सकते हैं mederma cream. जैसे कि आपकी आ, फेस पे क्या होता है भाई, अगर स्क्रैच लग जाती है या दोस्तों आपका फेस जल जाता है, जो मार्क होते हैं, जो स्कार्स होते हैं, जो निशान होते हैं वो नहीं जाते हैं, या फिर आपके स्किन पर कहीं भी निशान होते हैं अगर नहीं जाते हैं, या आपके फेस पे पिंपल हो जाते हैं तो गड्ढे पड़ जाते हैं, स्कार्स हो जाते हैं, निशान पड़ जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में इन सभी निशानों को रिमूव करने के लिए, मिटाने के लिए आप mederma cream का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जैसे कि किसी भी पेशेंट को क्या होता है भाई, सर्जरी होती है या डिलीवरी के टाइम सर्जरी होती है किसी महिला को, तो वहाँ क्या होता है भाई, चीरा लगता है, ठीक है, स्टिचिंग की जाती है तो वहाँ निशान पड़ जाती है, तो उस समय भी आप इस क्रीम का यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों कई महिलाओं का नॉर्मल डिलीवरी जब होती है तो डिलीवरी के बाद क्या होता है भाई, उनके जो स्टमक होते हैं, जो पेट होती है, वहाँ क्या होता है, लाइनिंग पड़ जाते हैं, स्ट्रेच पड़ जाती हैं। इस तरह से अगर आप देखेंगे तो स्ट्रेच पड़ जाते हैं, तो उस कंडीशन में भी आप इसका यूज कर सकती हैं, ठीक है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि mederma cream जो होती है इसको कैसे अप्लाई करना है, यानी कि कैसे इसको लगाना है जो कि सही तरीका हो और हमारा जो निशान है फेस पे या बॉडी में वो जल्दी से जल्द मिट जाए। अगर दोस्तों आपको नए निशान हैं, जैसे कि नए चोट या कट के निशान लगे हैं आपके फेस पे या कहीं भी, मतलब है जैसे कि एक वीक, दो वीक या एक महीने का निशान है, तो उसमें आपको आठ वीक यानी कि आपको दो महीने तक रेगुलर यूज करना है न्यू स्कार के लिए, ठीक है। कैसे यूज करना है, पहले आपको जहां भी निशान है अफेक्टेड एरिया को हल्का सा क्या करें, गुनगुने पानी से, हल्का गुनगुने पानी से जो कि आपकी स्किन में लगे ना, हल्के से उसको धुल लें, ठीक है। उसके बाद धुलने के बाद इस mederma cream को क्या करना, थोड़ा सा लेना, पतला सा सर्कुलर मोशन में इस तरह से उस अफेक्टेड एरिया पे सर्कुलर मोशन में दो से तीन मिनट तक यूज करना है, जब तक ये अच्छे से एब्जॉर्ब ना हो जाए स्किन में, अच्छे से डीप जब एब्जॉर्ब हो जाए फिर उसके बाद छोड़ दें। उसके बाद रात भर पड़े रहें, सुबह में इसको धुल सकते हैं आप, ठीक है। जैसे कि अगर किसी को पुराना स्कार से, जैसे कि दो से तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने का निशान है, चोट के निशान है, तो उस कंडीशन में आपको इस mederma cream को तीन से छः महीने तक रेगुलर यूज करना है, ठीक है। जिस तरह से मैंने बताया कि धुलना है, उसके बाद अप्लाई करना है, ठीक है। इस तरह से ये लगाने का सही तरीका होता है। तो ये रही दोस्तों पूरी जानकारी mederma cream के बारे में। आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीख मिली होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों में शेयर करना ना भूले। और अब मिलते हैं दोस्तों एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।